Hello friends, welcome to gk Sansar. आज हम सब इस सेशन में भारतीय स्वतंत्रता आंदोलनकालीन जो प्रमुख संस्थाएं थी उनकी स्थापना वर्ष, साथ ही साथ संस्थापक के बारे में डिस्कस करेंगे। और ये जो वीडियो है काफी इंपॉर्टेंट है SSC, BDO, police, army, NET JRF, साथ ही साथ अदर एग्जामिनेशन के लिए। तो आप इस वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लास्ट तक देखिएगा और फाइनली जब आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, उसके लिए हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल करवा दी है। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आता है एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना वर्ष सत्रह सौ चौरासी में किसके द्वारा की गई थी। तो सबसे पहले आप नोट डाउन कीजिएगा कि एशियाटिक सोसाइटी की जो स्थापना वर्ष है वो है सत्रह सौ चौरासी और जिसके द्वारा स्थापित किया गया था वो थे विलियम जॉन्स। युवा बंगाल नामक संस्था की स्थापना किसने की थी? तो ये किया गया था हेनरी लुई विवियन डिरोजियो के द्वारा। राजा राम मोहन रॉय द्वारा ब्रह्म समाज की स्थापना कोलकाता में कब की गई थी? तो यहां से तीन इंफॉर्मेशन हमें मिलती है कि राजा राम मोहन रॉय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी, कब की थी? तो 20 अगस्त 1828 को, और कहां की थी? तो कोलकाता में। दादा भाई नौरोजी द्वारा 1843 में किस संस्था का गठन किया गया था? तो वह जो संस्था था वो था ब्रिटिश सार्वजनिक सभा। तो सभी प्रश्नों को आप ध्यान से देखिएगा जिससे आप याद आसानी से रख सकते हैं। सर सैयद अहमद खान द्वारा 1864 में किस संस्था का गठन किया गया था? तो वह संस्था था साइंटिफिक सोसाइटी। आपसे पूछ सकता है कि साइंटिफिक सोसाइटी की जो स्थापना है किसके द्वारा की गई थी? तो यह किया गया था सर सैयद अहमद खान के द्वारा 1864 में। मोहम्मडन एंग्लो लिटरेरी सोसाइटी की स्थापना अठारह में किसने की थी? तो दो चीजें आपको पता चलते हैं कि मोहम्मडन एंग्लो लिटरेरी सोसाइटी जो है इसकी स्थापना वर्ष है अठारह और जिसके द्वारा यह स्थापित किया गया था वो थे नवाब अब्दुल लतीफ। श्री धरालू नायडू ने तत्कालीन मद्रास में अठारह में किस समाज की स्थापना की थी? तो वह समाज था बेद समाज। ठीक है, बेद समाज की स्थापना अठारह में की गई थी मद्रास में और जिसके द्वारा किया गया था वो इंसान थे Shri Dharalu Naidu. East India Association की स्थापना अठारह में किसने की थी? दादा भाई नौरोजी के द्वारा स्थापना किया गया था अठारह में। पूना सार्वजनिक सभा का गठन 1870 में किसने किया था? तो यहाँ पे तीन लोगों ने मिलकर किया था और पूना सार्वजनिक सभा का जो गठन हुआ था कब हुआ था? 1870 में। एम जी रनाडे, चिपलूनकर तथा जोशी जी के द्वारा किया गया था। अगला है इंडियन सोसाइटी की स्थापना 1872 में किसके द्वारा की गई थी? तो आपको यहाँ इंफॉर्मेशन मिलता है क्या, इंडियन सोसाइटी की स्थापना अठारह में हुई थी आनंद मोहन बोस के द्वारा।
स्वामी दयानंद सरस्वती ने 1875 में किस समाज की स्थापना की थी? तो वह समाज था आर्य समाज। आर्य समाज की स्थापना 1875 में दयानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। अगला है थियोसॉफिकल सोसाइटी की स्थापना न्यूयॉर्क में 1875 में किसके द्वारा किया गया था? तो मैडम वलवावासी और कर्नल अल्काट के द्वारा किया गया था। तो आप सभी क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे जिससे आप आसानी से याद रख सकें। अब आता है मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना 1875 में किसके द्वारा की गई थी? तो इसे किया था सर सैयद अहमद खान ने। सुरेंद्रनाथ बनर्जी एवं एस एन बनर्जी ने 1876 में किस संस्था का गठन किया था? तो वह संस्था था इंडियन नेशनल एसोसिएशन। ठीक है, आप याद रखिएगा इंडियन नेशनल एसोसिएशन का जो स्थापना हुआ था 1876 में किया गया था। भारतीय राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस का गठन अठारह में किसने किया था? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का स्थापना वर्ष अठारह सौ पचासी, उससे दो वर्ष पहले भारतीय राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस का गठन हुआ था। वह हुआ था सुरेंद्रनाथ बनर्जी और आनंद मोहन बोस के द्वारा। मद्रास महाजन सभा की स्थापना अठारह सौ चौरासी में किस किस के द्वारा की गई थी? तो तीन लोगों ने मिलकर मद्रास महाजन सभा की स्थापना की थी अठारह सौ चौरासी में, वीर राघवाचारी, एस अय्यर तथा जी आनंद चार्लू ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन एलन ऑक्टेवियन ह्यूम ने किस वर्ष किया था? यानी आप देख रहे हैं जो Allan Octavian Hume O A O Hume का फुल नेम है और उन्होंने अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन किया था। बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन की स्थापना अठारह सौ पचासी में किसके द्वारा की गई थी? तो फिरोज शाह मेहता और तैलंग ने मिलकर किया था। इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना अठारह सौ सतासी में किसके द्वारा की गई थी? तो महादेव गोविंद रानाडे और रघुनाथ राव ने मिलकर इंडियन सोशल कॉन्फ्रेंस की स्थापना की थी अठारह सौ सतासी में। सर सैयद अहमद खां द्वारा वर्ष अठारह सौ अट्ठासी में किस संस्था की स्थापना की गई थी? तो वह संस्था था यूनाइटेड इंडियन पेट्रियोटिक एसोसिएशन। आप याद रखिएगा कि यूनाइटेड इंडियन पेट्रियोटिक एसोसिएशन का जो स्थापना हुआ था अठारह सौ अट्ठासी में हुआ था सर सैयद अहमद खां के द्वारा। रामकृष्ण मिशन की स्थापना वर्ष अठारह सौ संतानवे में किसके द्वारा किया गया था? तो स्वामी विवेकानंद के द्वारा किया गया था। तो दो चीजें आप याद रखिएगा, रामकृष्ण मिशन की स्थापना स्वामी विवेकानंद ने किया था अठारह सौ संतानवे में। वीरेंद्र कुमार घोष द्वारा 1906 में किस सोसाइटी का गठन किया गया था? तो वह समिति थी अनुशीलन समिति।
1904 में अभिनव भारत नामक क्रांतिकारी संगठन का संस्थापक कौन था? तो अभिनव भारत जहां आप देखिए याद रखिएगा बी वी डी सावरकर, ठीक है, वी डी सावरकर ने क्रांतिकारी संगठन का जो स्थापना किया था उसका नाम था अभिनव भारत और एक किया गया था 1904 में। गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 में किस सोसाइटी की स्थापना की थी? तो वह जो सोसाइटी थी वो थी सर्वेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 में किया था। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में किसके द्वारा की गई थी? तो सलीमुल्लाह तथा आगा खान ने संयुक्त रूप से मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में किया था। लाला हरदयाल तथा सोहन सिंह भकना द्वारा 1913 में किस पार्टी का गठन किया गया था? तो वह था गद्दर पार्टी। तो इससे काफी क्वेश्चन बने हैं कि गद्दर पार्टी की स्थापना कब हुई, तो 1913 में, और किसके द्वारा किया गया? तो लाला हरदयाल तथा सोहन सिंह भकना के द्वारा। बाल गंगाधर तिलक तथा एनी बेसेंट द्वारा 1916 में किस लीग का गठन किया गया था? तो ये था होम रूल लीग। यहां से दो इंफॉर्मेशन हमें मिलती है कि होम रूल लीग की स्थापना 1916 में किया गया था और जिनके द्वारा किया गया था वो थे बाल गंगाधर तिलक और Annie Besant. Women's India association की स्थापना 1917 में किसके द्वारा की गई थी? तो ये किया गया था लेडी सदाशिव अय्यर के द्वारा। आप इसे नोट डाउन कीजिएगा, विमेंस इंडिया एसोसिएशन की स्थापना लेडी सदाशिव अय्यर ने किया था 1917 में। विश्व भारती नामक संस्था का गठन वर्ष 1918 में किया गया था और ये किया गया था रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की स्थापना 1920 में ताशकंद में किसके द्वारा की गई थी? तो ये किया था एम एन रॉय ने। अब देखिए कम्युनिस्ट पार्टी की जो स्थापना वर्ष है 1920 है और जहां पर इसे स्थापना किया गया था वो जगह था ताशकंद और किसके द्वारा किया गया था? एम एन रॉय के द्वारा। सर्वेंट ऑफ पीपुल सोसाइटी का गठन 1921 में किया गया था और ये किया गया था लाला लाजपत राय के द्वारा। वर्ष 1920 में अवध किसान सभा की स्थापना किस किस ने की थी? तो दो लोगों ने मिलकर अवध किसान सभा की स्थापना 1920 में किया था, जवाहरलाल नेहरू और रामचंद्र गौरी शंकर। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना 1920 में की गई थी, तो किसने किया था? तो एम एन जोशी ने किया था। ठीक है, आप याद रखेंगे अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना एम एन जोशी ने किया था 1920 में।
स्वराज पार्टी का गठन 1923 में किसके द्वारा किया गया था? आप इससे वाकिफ हैं कि स्वराज पार्टी का जो गठन हुआ था कब हुआ था? 1923 में, और जिसके द्वारा किया गया था वो थे मोतीलाल नेहरू और देशबंधु चित्तरंजन दास। ठीक है, दो लोगों ने मिलकर किया था। फिर से मैं एक बार आपको याद दिला दूं कि मोतीलाल नेहरू जो हैं जवाहरलाल नेहरू के पिता थे और देशबंधु चित्तरंजन दास ने दोनों लोग संयुक्त रूप से 1923 में स्वराज पार्टी का गठन किया था। अखिल भारतीय साम्यवादी दल की स्थापना 1924 में किसने की थी? तो ये किया था सत्य भक्त ने। केशव बलिराम हेडगेवार ने वर्ष 1925 में किस संस्था की स्थापना की थी? तो वह जो संस्था थी वो थी राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, यानी कि आरएसएस। ठीक है, आरएसएस का स्थापना वर्ष है 1925 और जिसके द्वारा स्थापना किया गया था वह थे Keshav Baliram Hedgewar. All India women's conference का गठन 1927 में किस महिला ने किया था? तो वह थे मार्गरेट कजिन्स। ठीक है, मार्गरेट कजिन्स ने ऑल इंडिया वुमेन्स कॉन्फ्रेंस का गठन 1927 में की थी। हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन पार्टी का गठन वर्ष 1928 में किसने किया था? तो चंद्रशेखर आजाद और भगत सिंह ने मिलकर किया था। ठीक है, All India Muslim Nationalist Party का गठन उन्नीस सौ उनतीस में किसने किया था? तो तीन लोगों ने मिलकर किया था, अबुल कलाम आजाद, डॉक्टर अंसारी और एक थे टी ए के शेरवानी। अगला प्रश्न है कि फ्रंटियर प्रोविंशियल यूथ लीग की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में किसने की थी? तो ये किया था खान अब्दुल गफ्फार खान ने। नरेंद्र देव तथा जयप्रकाश नारायण ने 1934 में किस दल का गठन किया था? तो वह जो गठन हुआ था जिस दल का, वो था कांग्रेस समाजवादी दल। अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना 1936 में किसके द्वारा की गई थी? तो सबसे पहले तो आपको नोट डाउन करना है कि अखिल भारतीय किसान सभा की स्थापना 1936 में की गई थी और जिसके द्वारा किया गया था वो थे एन जी रंगा और स्वामी सहजानंद। मीनू मसानी, अशोक मेहता तथा डॉक्टर अशरफ द्वारा 1936 में किस परिषद का गठन किया गया था? तो जो परिषद था वो था ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन। इससे काफी बार क्वेश्चन बना है कि ऑल इंडिया स्टूडेंट फेडरेशन की स्थापना वर्ष क्या है, तो 1936, और जिसके द्वारा स्थापना की गई थी वो थे मीनू मसानी, अशोक मेहता तथा डॉक्टर अशरफ। खुदाई खिदमतगार नामक संगठन की स्थापना उन्नीस सौ उनतीस में किसने की थी? तो ये किया था खान अब्दुल गफ्फार खान ने।
सुभाष चंद्र बोस ने उन्नीस सौ उनचालीस में किस संस्था का गठन किया था? तो वह जो संस्था था वो था फॉरवर्ड ब्लॉक। ठीक है, फॉरवर्ड ब्लॉक का जो संस्थापक थे उसे सुभाष चंद्र बोस, और इन्होंने उन्नीस सौ उनचालीस में इसका स्थापना किया था। भारतीय बोल्शेविक दल की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में किसने की थी? तो ये किया था एन डी मजूमदार ने। रेडिकल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना 1940 में किसके द्वारा की गई थी? तो ये किया था एम एन रॉय ने। रेडिकल डेमोक्रेटिक दल की स्थापना कब हुई थी? 1940 में एम एन रॉय के द्वारा। भारतीय बोल्शेविक लीलन पार्टी का गठन 1941 में किया गया था, तो किसने किया था? तो अजीत राय और इंद्र सेन ने मिलकर किया था। उसके बाद आता है क्रांतिकारी समाजवादी दल की स्थापना 1942 में किसके द्वारा की गई थी? तो ये किया था सत्येंद्रनाथ टैगोर ने। ठीक है, क्रांतिकारी समाजवादी दल की स्थापना 1942 में हुआ था सत्येंद्रनाथ टैगोर के द्वारा। आजाद हिंद फौज का गठन नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा किस वर्ष किया गया था? तो वर्ष था 1943 यानी 1943। तो इस तरह से जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं, हमने कोशिश की आपको इस वीडियो के थ्रू देने का, और आई विश आप सभी को पसंद आएगा और आने वाले पेपर में भी आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी इस वीडियो को प्यार देंगे। तो पसंद आने पे लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और फाइनली आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर लीजिएगा। तो मिलेंगे आप सभी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।